नमाज़कार दोस्तों, 21 ओगस्ट 1911, फ्रांस की राजधानी पैरिस में मंडे मॉर्णिंग का समय था काफी चहल पहल थी, लोग अपने आफिस में काम पर जा रहे थे कि तभी अचानक से लूवरू म्यूजियम से तीन आदमी बहार निकलते इन तीनों ने पिछली रात म्यूजियम के अंदर ही काटी थी और अब इनके हाथ में थी लूवरू म्यूजियम की एक एहम संपत्ती जिसको एक कंबल में छुपा कर भाग रहे थे यह पास के रेलवे स्टेशन पर जाकर सुभह की पौने आठ बजे की ट्रेन पगड़ते हैं और गायव हो जाते हैं पूरी दुनिया इस बात से अंजान थी कि इन्होंने अभी अभी एक पेंटिंग की चोरी करी है और यह कोई छोटी मोटी पेंटिंग नहीं है यह दुनिया की सबसे फेंटिंग है The Mona Lisa आज के दिने से एक पेंटिंग की वैल्यू वन बिलियन डॉलर्स के करीब है आखिर क्या कारण है इसके पीछे क्या राज छुपे है इस Mona Lisa के अंदर क्यूं है यह दुनिया की सबसे फेंटिंग आए समझते हैं रहस्य मोना लीसा का आज के इस वीडियो में